नमस्कार दोस्तों, आप सभी cricket प्रेमियों का हार्दिक स्वागत है हमारे इस cricket YouTube channel cricket radio के ऊपर। आखिरकार IPL दो हज़ार अठारह की सारी टीमों का Player retention का लिस्ट आ चुका है। मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कौन सी कौन सी Team ने कौन कौन से प्लेयर यहां पे रिटेन किए हैं। कुछ यहां पे आपको सरप्राइजेस मिलने वाला है, कुछ टीमों ने यहां पे बहुत ही सरप्राइजिंग यहां पे डिसीजन लिए। तो मैं आपको Players बताने के साथ साथ थोड़ा सा मेरा एनालिसिस आपको बताने वाला हूं, तो देखते रहिए हमारे वीडियो आखिर तक। और अगर अभी तक आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे का लाल बटन दबा के अभी हमें सब्सक्राइब करें, क्योंकि IPL दो हज़ार अठारह की सबसे तेज और सबसे बेहतरीन जानकारियां हम आप तक पहुंचाने वाले हैं। तो सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। और चलिए शुरू करते हैं। इस बार लौट रही Team CSK के साथ Chennai Super Kings इस साल किसको रिटेन करने वाली है, मैं आपको बता दूं दोस्तों, तीन Players यहाँ पे CSK ने रिटेन किए हैं। जैसे कि सब लोग सोच रहे थे, दो नाम तो यहाँ पे तय थे, जिसमें सबसे पहला नाम आता है CSK के थाला और कप्तान महेंद्र सिंह dhoni का और उनके साथीदार छोटे भाई जैसे सुरेश रैना का। ये दो Players यहाँ पे एम एस dhoni और सुरेश रैना तो रिटेन करने वाले थे, सबको पता था। लेकिन तीसरे नाम के लिए यहाँ पे रविंद्र जडेजा और आर अश्विन को यहाँ पे उनके बीच यहाँ पे रेस थी। हमने आपको सबसे पहले बताया था कि ये आर अश्विन नहीं बल्कि रविंद्र जाडेजा होंगे और हमारी बात सही निकली दोस्तों। यहाँ पे रविंद्र जाडेजा होंगे CSK के तीसरे यहाँ पे retention. M S Dhoni, Suresh Raina और रविंद्र जाडेजा, ये तीन Players यहाँ पे CSK ने रिटेन किए। आगे बात करें तो Kolkata Knight RIders ने यहाँ पे सुनील नारायण और एंड्रे रसेल को रिटेन किया है। काफी सारे फैंस एंड्रे रसेल के लिए, KKR के लिए कह रहे थे, लेकिन यहाँ पे गौतम गंभीर का यहाँ पे नाम नहीं है। गौतम गंभीर जिन्होंने कोलकाता को इतनी बार चैंपियन बनाया, जिन्होंने पूरी Team बनाई, माना जा रहा था कि इस बार गौतम गंभीर को यहाँ पे रिटेन नहीं करेंगे, लेकिन RTM के लिए शायद ले जाएंगे। तो यहाँ पे जहां पे CSK ने तीन के तीन भारतीय खिलाड़ियों को रिटेन किया है, दूसरी तरफ Kolkata Knight RIders ने यहाँ पे दोनों विदेशी खिलाड़ियों को रिटेन किया है और तीन भारतीय खिलाड़ियों के लिए अपने राइट टू मैच कार्ड का ऑप्शन यहाँ पे बचा के रखा है। तो देखना रहेगा कि वो राइट टू मैच कार्ड कौन होंगे। Sunil Narine, Andre Russell Kolkata Knight Riders ने यहाँ पे अपने पास रखे। उसके बाद बात करें तो Royal challengers bangalore ने यहाँ पे Royal challengers bangalore ने यहाँ पे थोड़े से प्रिडिक्शन के एंड में यहाँ पे एक सरप्राइज दिया है हमें। सबसे पहला नाम कोई मना नहीं कर सकता कि यहाँ पे virat kohali का आएगा, कप्तान का आएगा। दूसरा नाम यहाँ पे आता है ए बी डिविलियर्स का। तीसरा हम मान रहे थे कि युजवेंद्र चहल, के एल राहुल या फिर क्रिस गेल का आएगा, लेकिन यहाँ पे अनकैप्ड कोटा से RCB ने उठाया है सरफराज खान को। आशा रखते हैं कि RCB को सरफराज धोखा नहीं देगा। अब RCB ने ये क्यों किया, हम डिटेल में आपका एनालिसिस लेके आएंगे, बताएंगे। एक छोटी बात मैं आपको बता दूं तो यहाँ पे virat kohali और एबी डिविलियर्स RCB को थोड़े महंगे Retention हुए, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे एक रूल नया आया था कि कोई भी प्लेयर अपनी Team के साथ Retention की प्राइस मनी नेगोशिएट कर सकता है। तो यहाँ पे उन्होंने एक गैम्बल खेला है एक तरीके से कि क्रिस गेल को वो लोग ट्राई करेंगे कि RTM में यूज करें और सरफराज खान को सिर्फ तीन करोड़ में यहाँ पे अनकैप्ड कोटा से उठा लिया है। तो virat kohali, A B de Villiers और सरफराज खान यहाँ पे RCB के लिए। आपको क्या लगता है सरफराज का सिलेक्शन सही है या कोई और होना चाहिए था यहाँ पे? इसके बाद बात करें तो डिफेंडिंग चैंपियन Mumbai Indians, जिसके लिए हमने जो प्रिडिक्शन की थी वो सच है। तीन प्रिडिक्शन हमने की थी, रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह और हार्दिक पांड्या, वो तीनों को यहाँ पे रिटेन किया है। ये बट ऑब्वियस चॉइस थी Mumbai Indians के लिए और ये तीनों होंगे Mumbai Indians की टीम के पहले तीन खिलाड़ी दो हज़ार अठारह की टीम के लिए। IPL दो हज़ार अठारह में Mumbai Indians कप्तान रोहित शर्मा, हार्दिक पांड्या और बुमराह को यहाँ पे रिटेन किया है। इसके बाद बात करें तो sunrisers hyderabad ने भी एज एक्सपेक्टेड अपने कप्तान डेविड वार्नर को रिटेन किया है, तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार को रिटेन किया है, लेकिन शिखर धवन या किसी और प्लेयर जैसे कि रशीद खान को यहाँ पे Retention नहीं मिला है। सिर्फ दो Players को यहाँ पे रिटेन किया है, डेविड वार्नर और भुवनेश्वर कुमार को यहाँ पे sunrisers hyderabad ने रिटेन किया है IPL दो हज़ार अठारह की अपनी टीम के लिए। देखना रहेगा कि रशीद खान और शिखर धवन, युवराज सिंह का RTM में क्या होता है, कुछ होता है कि नहीं, वो देखना रहेगा। इसके बाद बात करें तो मुझे सबसे बड़ा यहाँ पे सरप्राइज मिला इस टीम से, जिसका नाम है Rajasthan Royals, जिन्होंने सिर्फ एक प्लेयर को रिटेन किया है और उस प्लेयर का नाम है शायद उनके होने वाले कप्तान स्टीव स्मिथ। उनके पास हम सब जानते हैं कि ऑप्शंस कम थे, लेकिन अच्छे अच्छे ऑप्शंस थे, जैसे कि अजिंक्य रहाणे थे उनके पास ऑप्शन में, जेम्स फॉकनर थे उनके पास ऑप्शन में, लेकिन उनमें से किसी को भी यहाँ पे रिटेन नहीं किया गया। माना यह जा रहा है, मेरा ये मानना है कि शायद उनको लगता है मैनेजमेंट को Rajasthan Royals के ये लगता है कि यहाँ पे अजिंक्य रहाणे और जेम्स फॉकनर शायद उनको यहाँ पे लो प्राइस में मिल जाएंगे Auction में RTM के जरिए, लेकिन देखना रहेगा। मुझे लगता है कि ये दाव शायद उल्टा पड़ेगा और महंगा पड़ेगा Rajasthan Royals को यहाँ पे ये दो Players को रिटेन ना करना, वो देखना रहेगा। इसके बाद हम आगे बात करें तो बात आती है किंग्स इलेवन पंजाब की, जिसने Rajasthan Royals के नक्शे कदम पे चलने की बात की है यहाँ पे। जी हाँ, इन्होंने भी सिर्फ एक ही प्लेयर को रिटेन किया है। हमने आपको सबसे पहले बता दिया था कि यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल को किंग्स इलेवन पंजाब रिटेन नहीं करने वाली है, लेकिन यहाँ पे बात ये आ रही है कि मिलर और हाशिम अमला जैसे Players को भी यहाँ पे छोड़ दिया और रिटेन किया है सिर्फ एक प्लेयर को, जिसका नाम है अक्षर पटेल। देखना रहेगा कि क्या यहाँ पे मिलर और हाशिम अमला का ड्रॉप करने का पीछे आइडिया ये था कि RTM में यूज करेंगे या फिर कुछ और। दिल्ली डेयरडेविल्स की बात करें तो यहाँ पे क्रिस मॉरिस को सबसे पहले रिटेन किया है और उनके साथ दो युवा भारतीय बल्लेबाज ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर को। हम सब जानते हैं कि ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर काफी उम्दा और बेहतरीन युवा भारतीय खिलाड़ी है, तो यहाँ पे दिल्ली डेयरडेविल्स, Rajasthan Royals और किंग्स इलेवन पंजाब मुझे लगता है कि एक नए सिरे से टीम फॉर्म करना चाहती है।
ये थी दोस्तों IPL दो हज़ार अठारह की Player retention की कहानी। आपको क्या लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हमें बताना ना भूले कि आपकी Team ने क्या सही निर्णय लिया है, नहीं लिया है। आप अपनी Team के डिसीजन से क्या आर अश्विन को मौका मिलना चाहिए था, क्या गेल को रिटेन करना चाहिए था, क्या Rajasthan Royals और किंग्स इलेवन पंजाब और Players को रिटेन कर सकती थी, या फिर आप सारे जो Players रिटेन हुए क्या गौतम गंभीर को मौका मिलना चाहिए था। आप इन सभी चीज़ों के ऊपर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूले दोस्तों, डिस्कस कीजिए और R T M का आपको क्या लगता है वो भी हमें बताइए। ऐसे ही बेहतरीन IPL दो हज़ार अठारह की सबसे बेहतरीन और